अन्लाइन सट्टा खिलाने वाले अंतराश्टी गिरोहों के ग्यारा साट ओरिये पकड़े गए विभिन कमपनियों के सरसट मोबाइल फोन पाच लेप्टाप पैसर्ड एटियम कार्ड आड़ बैंक पास्बुक जब नाम पता गिरपतार आरोपी पहला दिपेश धनवानी प गली नंबर तीन थाना देवेंद्र नगर रायपूर 36 गड़ दूसरा रोहित बलेचा पितास्वा संकर बलेचा उम्र 22 वर्ष निवासी लाखे नगर अवंती विहार थाना तेली बांदा रायपूर 36 गड़ तीसरा कर्ण पेश्वानी पिता सोहन पेश्वानी उम्र 19 वर् चौथा विजय थावरानी, पिता पर्मानन थावरानी, उम्र 22 वर्ष, निवासी, गुरुनानक वार्ट, तिल्दा निवारा, जिला रायपूर 36 गड़, पाच्वा, मोहित वैराकडे पिता, किसोर वैरागडे, उम्र 24 वर्ष, निवासी, मिजी, 442 थाना डीडी नगर, जिल रायपूर 36 गड़, छटवा रोहित, कस्तूरिया, पिता दिलिप कस्तूरिया, उम्र 22 वर्ष, निवासी, दीपक कालोनी थाना निव राजेदर नगर, रायपूर 36 गड़, सात्वा दिलिप कुमार महता, पिता क्रश्ना महता, उम्र 22 वर्ष, निवासी आमावा, थाना 19. लाल किसोर राम पिता दुखी राम उम्र 37 वर्ष नीवासी ग्राम विरहोना पोस्त भक्षी ठाना बहरी जडर दर्भंगा बिहार कमपनियों के सरसट मुबाइल फोन पाच लेपटाप पैसट एटियम कार्ड आठ बैंक पास्बुग पुलिस अधिक्चक जबलपूर स्री आदित्य प्रतापसियं भारती पुलिस सेवा द्वारा जिले में पदस समस्त राजपत्रित अधिकारियों एम थाना प्रभारियों क संगटित जुआ सटा खिलाने वालों को चिनहित करते हुए उनके विरूद प्रभावी कारवाई हेतु आदेशित किया गया है आदेश के परिपालन में अति पुलिस अधिक्चक सहर दक्षिन सूसरी सोनक्षी सक्सेना भारती पुलिस सेवा के मार्गदरसन में नगर पु सटोरियों को पकड़ने में महातुपुन सफलता प्राप्त हुई है थाना गवारी घाट में दिनाक साथ तीन दोजाट चोविस को विश्वस्तनी ये मुकबिर से सूचना प्राप्त हुई कि ललपुर रोड इस्थित तुकसागर लाइफ स्टाइल अपार्टमेंट की पा जवनपूर के माध्यम से रात्री घस्थ के दौरान सखन चेकिंग कराई जाती है आरोपियों की धर पकड़ेंग अपरात पर नियंद्राण के लिए जिसके परिपालन में दिनांग साथ तारिक हो हमारे घस्थ तीन के दौरा सखन चेकिंग की जा रहे थी जिसमें 36 गड़ जो है अवेद रूप से एक ऑनलाइन सट्टा का गेम खिलाया जा रहा था जिनको पर पता चला कि उनके दौरा एक ऑनलाइन सट्टा वेच्थ साइट के माध्यम से कांफी बड़ा गिरोहों करके चला रहे थे जिनको पकड़के पोश्थ आज करने विदिवत सट्टा की का अगर अगर कोई भी गर्ष्ट चेंट्र में अगर इस परकार की गदिविदिया चली के उस पर कारवाही होगी और अभी इसका इन्वस्टिदिशन जा रहे है